नमस्कार, मैं हूं विदिशा शांडिल्या और आप सब देख रहे हैं Samachar Express. उत्तर प्रदेश के संभल के पंचायत राज विभाग में सीएम के आदेश का कोई भी खौफ नजर नहीं आ रहा है। यहां मुख्यमंत्री के आदेश पर खुलेआम पलीता फेरा जा रहा है। बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार मंचों पर व टीवी चैनलों के इंटरव्यू में कहते हुए नजर आते हैं कि उत्तर प्रदेश में कोई भी भ्रष्टाचारी बचेगा नहीं। अगर किसी ने भ्रष्टाचार किया है तो उसकी संपत्ति से उस धन की वसूली की जाएगी। लेकिन जनपद संभल के पंचायत राज विभाग में सीएम के आदेश का कोई भी खौफ नजर नहीं आ रहा, क्योंकि असमौली विकासखंड में तैनात रहे कपिल चौहान, जिनके ऊपर तमाम तरह के गंभीर भ्रष्टाचार के आरोप लगे और चार्जशीट तक न्यायालय में दाखिल हुई, उसके बाद भी अन्य गांवों में भी भ्रष्टाचार के कई प्रकरण सामने आए, पर उन पर कार्रवाई की बजाय उन पर पंचायत राज विभाग की मेहरबानी होना एक बड़ा सवाल खड़ा करती है। हम आपको बता दें कि यह ताजा मामला जनपद संभल के असमौली विकासखंड के गांव बुकनाला से सामने आया है, जहां पर शिकायतकर्ता तनवीर हैदर ने संभल जिलाधिकारी अविनाश सिंह को एक प्रार्थना पत्र दिया है, जिसमें प्रभारी एडीओ पंचायत पांवसा कपिल देव पर तमाम तरह के गंभीर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए हैं। बुकनाला निवासी तनवीर हैदर आरोप लगाते हैं कि ग्राम पंचायत बुकनाला विकासखंड असमौली में माननीय हाईकोर्ट इलाहाबाद के आदेश पर शौचालय घोटाले की जांच एसडीएम संभल की अध्यक्षता में समिति गठित की गई थी, जिसमें नौ लाख पचासी हजार की शासकीय धनराशि के गबन की पुष्टि हुई थी, जिसमें तत्कालीन ग्राम पंचायत सचिव कपिल देव, ग्राम प्रधान तनवीर फातिमा के विरुद्ध थाना असमौली में मुकदमा आईपीसी में पंजीकृत हुआ था तथा गबन की विवेचना में पुष्टि होने पर भी विवेचक द्वारा आरोप पत्र न्यायालय में दाखिल किया गया। इस सब के बावजूद जनपद के अधिकारियों ने ग्राम सचिव कपिल देव, ग्राम प्रधान तनवीर फातिमा को क्लीन चिट दे दी है, जबकि गबन की गई धनराशि की रिकवरी भी नहीं की गई है। इन गंभीर आरोपों के लगने के बाद एक बार फिर से संभल जिले के पंचायत राज पर सवाल खड़े हो रहे हैं। आखिर इतना गंभीर मामला होने के बावजूद भी एक व्यक्ति पर लगातार गबन, भ्रष्टाचार आदि के आरोप लग रहे हैं, उसके बावजूद भी उस व्यक्ति पर इतनी मेहरबानी आखिर क्यों की जा रही है? साथ ही उसको सचिव से प्रभारी एडीओ पंचायत बना दिया गया है। जानकारी के अनुसार कपिल देव अपने रसूख के चलते जिले में अपनी धाक का दबदबा दिखाते हैं, जिसके चलते अधिकारी भी कपिल देव के आगे नतमस्तक नजर आते हैं। यही वजह है कि कोई कपिल के खिलाफ आवाज उठाना तो दूर, कार्रवाई की सोच तक नहीं सकता है।
बुकनाला का रहने वाला हूँ, एक समाज सेवी व्यक्ति हूँ। ये बुकनाला में शौचालय इन्होंने तीन सौ छियासी शौचालय बनवाए थे। उसकी हमने जो है जिलाधिकारी साहब से शिकायत वगैरह की थी, तो शिकायत नहीं, जब यहाँ पर हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई तो हम माननीय न्यायालय हाई कोर्ट पहुँचे। वहाँ के आदेश पर हमने इनकी जांच कराई। जांच कराने के बाद में जो है ये नौ लाख छियासी हज़ार के दोषी पाए गए। इन पर एफ I R भी दर्ज हुई है और कोर्ट में जो है चार्जशीट लग चुकी है। उसके बाद भी जो है ये कपिल कुमार जो हैं, ये तीन चार बार जो है सस्पेंड हो चुके हैं। इनको फिर भी आज भी जो पवासा ब्लॉक है उसमें इनको जो है तैनात कर रखा है और ये कहते हैं मेरा जो है कोई भी अधिकारी कुछ नहीं कर सकता, मेरे जो संबंध है बीजेपी के नेताओं से हैं। तो आज मैं फिर जो है जिलाधिकारी साहब के पास आया हूँ इसकी शिकायत को लेकर। मैं चाहता हूँ कि जो है हमें न्याय मिलना चाहिए, भ्रष्ट कर्मचारी और अधिकारियों के खिलाफ जो है इनके भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.